नमस्कार दोस्तों एएसबी न्यूज़ इंडिया के डिजिटल पैनल आपके अपने face- Facebook page YouTube channel amrish baliyan पर आप सबका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मुजफ्फरनगर में आज निकाय चुनाव के लिए मतगणना हुई है और पुरकाजी में जहीर फारूकी ने बार लगातार दूसरी बार चेयरमैन पद का चुनाव जीतकर इतिहास रच दिया है। सबसे बड़ी बात है कि अकेले शायद इस जिले के चेयरमैन होंगे जिन्होंने अपने पाँच साल में जो विकास कार्य उन्होंने कराए उसका पूरा खाका पुरकाजी के लोगों के सामने रखा। यहाँ तक कहा कि अगर उनके कराए हुए काम से लोग संतुष्ट हो तो जनता उन्हें वोट दे, नहीं तो उनसे बेहतर अगर कोई भी प्रत्याशी जनता को लगे तो लोग उसे वोट दे सकते हैं। लेकिन जनता का प्यार एक बार फिर से जहीर फारूकी को बार आपको चुना है।
बड़ी खुशी की बात है, पुरकाजी की आवाम ने मेरे पे एक बार फिर विश्वास जताया है और मैं जनता के द्वारा जताए गए विश्वास पर खरा उतरने की पूरी कोशिश करूंगा। पहले भी पाँच साल विकास किए हैं, आगे भी पाँच साल पूरी तरह से विकास कार्य को ही समर्पित रहेंगे।
बहुत सारे विकल्प इस बार पुरकाजी की जनता के पास में थे, प्रत्याशियों की भरमार थी। किन मुद्दों के आधार पर कह लिया आपके जो विकास कार्य थे उनके आधार पर क्या जनता ने उसी आधार पर आपको चुना?
बिल्कुल, जो मैंने अपने पिछले कार्यकाल में विकास कार्य कराए हैं उसके बारे में मैंने जनता से पहले ही अपने एजेंडे में कहा था जब पिछला चुनाव लड़ा था, और उसी एजेंडे में मैंने लड़के चुनाव जीत कर फिर मैंने वो एजेंडा पूरा किया। इस बार फिर मैंने जनता के बीच में अपना एक घोषणा पत्र दिया और आवाम ने मुझे उसी घोषणा पत्र को पढ़कर मेरे पे यकीन करके मुझे दोबारा चुनाव जिताया है और इसके लिए पूरी तरह से पुरकाजी की आवाम बधाई की पात्र है कि उन्होंने विकास को चुना।
पुरकाजी में पिछले पाँच सालों में कई ऐसे विकास कार्य देखने के लिए मिले जो इस जिले के लिए भी, पुरकाजी के लिए तो नए थे ही, लेकिन इस जिले के लिए भी नए थे। तो इस बार पुरकाजी में ऐसे कौन कौन से विकास कार्य आप अपने पाँच साल के कार्यकाल में कराना चाहेंगे?
देखिए, एक तो पुरकाजी के जो गलियार मोहल्ले बच गए थे उन सबके अंदर कैमरे लगेंगे और जो हमारे यहाँ बड़े-बड़े तालाब हैं उसके अंदर सफाई करा के मोटर बोट डलेगी, युवाओं के लिए स्विमिंग पूल बनेगा और पढ़ने वाले बच्चों के लिए लाइब्रेरी और कॉलेज के लिए ज़मीन हम अपने पास से देंगे। तो पूरी तरह से ये कार्यकाल भी विकास को समर्पित रहेगा। विकास का कोई पहलू ऐसा नहीं होगा जिसे हम छोड़ें। हर स्तर पे सभी जाति धर्म के लोगों को साथ लेके चला जाएगा, सभी के कार्य किए जाएंगे।
तो ये हैं पुरकाजी के लगातार दूसरी बार चेयरमैन बने जहीर फारूकी, जिन्होंने कहा है कि जनता ने विकास कार्य जो उन्होंने पिछले साल में किए उनके नाम पर उन्हें वोट दी है और इस बार उनका प्रयास जो अधूरे विकास कार्य पुरकाजी के रहे हैं उन्हें भी पूरा कराने का रहेगा और साथ में पुरकाजी में कई ऐसे विकास कार्य भी होंगे जो कि पूरे जिले के लिए नजीर साबित होंगे।